Hey guys, what's up? I hope आप सब लोग ठीक होंगे, मेरा नाम है किरन तो दोस्तों आप लोग ने नोटीस किया होगा कि काफी टाइम से बहुत सारे स्मार्टफोन में हम लोगों को 3.5 mm का ओडियो जेक देखने को नहीं मिलता है और अभी वीवो तो कुछ ऐसा प्लान कर रहा है, मतलब एक ऐसा स्मार्टफोन लाने का प्लान कर रहा है जहां पर ना तो हमें 3.5 mm का ओडियो जेक देखने को मिलेगा, ना कोई चार्जिंग पोर्ट वगेरा देखने को मिलेगा तो दोस्तो सच मानों तो यही फ्यूचर है और फ्यूचर में हमें इसी तरह के स्मार्टफोन देखने को मिलने वाले हैं तो इसी रीजन की वज़े से वाइलेस इयरफोन बहुत जादा ट्रेंड में आ रहे हैं आपकी लाइफ को काफी हत्तर इजी बना देता है मतलब आपको ऐसे वायर्स बगेरा में उलजना नहीं पड़ता है तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के सामने इस ब्लूटूथ इयरफोन का रिव्यू करने वाली हूँ जिसका नाम है जैब जरनी और ये आता है जैबरॉनिक्स की तरफ से लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजेगा और अगर आप लोगों ने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो लिंक में ने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप चाहे तो वहाँ पर जाके मुझे फॉलो कर सकते हो तो ये इयरफोन आता है ऐसे बॉक्स में जिसमें इसका प्राइस पीछे की और 13.99 रुपीज लिखा हुआ है और पीछे की और इसके कुछ स्पेसिफिकेशन वगेरा भी लिखे हुआ है जिसको मैं आगे वीडियो में एक्स्प्लेइन कर दूँगी खेर अभी अगर इस बॉक्स को ओपन करोगे तो इसमें आपको इयरफोन के सासा तीन अलग-अलग साइस की इयरबर्स देखने को मिल जाएंगे साथ ही में एक चार्जिंग कैबल और एक यूजर मैनवल भी देखने को मिल जाएगा जिसमें इसके हर एक फीचर को अच्छे से एक्स्प्लेइन किया हुआ है बट अभी हम इस इयरफोन की बिल्ट क्वालिटी की बात कर लेते हैं तो वैसे तो ये पूरा इयरफोन प्लास्टिक का बना हुआ है बस फर्क इतना सा है कि इसका आगे वाला हिस्सा हार्ड प्लास्टिक से बना हुआ है ये वाला पार्ट इसका flexible है जिससे आप अगर इस ये फोन को इस तरह से लगाओगे तो आपको कभी भी कोई problem नहीं होगी बट इसके जो आगे के wire से वो काफी पतले हैं काफी नाजुक भी है जिससे लगेगा कि अगर आप इसको थोड़ा भी खीचोगे तो शायद ये तूट सकते हैं साथ ही में इसका ये वाला पार्ट भी पूरा प्लास्टिक का बना हुआ है जो कि दिखने में काफी average सा ही लगता है और ये कुछ खास premium feel भी नहीं देता है बट हाँ प्लास्टिक का होने की वज़े से ये काफी light in weight है जो कि एक अच्छी बात है और इसके पीछे यहाँ पर magnet लगा हुआ है जो इसको हमेशा जोड कर रखता है और रही बात इसके buds की तो वो काफी comfortable है मुझे उसमें कोई problem नहीं हुआ है बट हाँ इसके tips अगर कुछ इस तरह से angular होते तो थोड़ा सा जादा comfortable होता है बाकि इसके right side में आपको एक zebronics का branding देखने को मिल जाएगा और left side की अगर बात करें तो left side में आपको एक power button देखने को मिलेगा एक LED notification light देखने को मिलेगी एक volume up down के लिए button देखने को मिलेगा और एक mic देखने को मिल जाएगा जहां से आप call भगिरा ले सकते हो और साथ ही में एक USB port भी देखने को मिल जाएगा charging के लिए अब इसके functions के बारे में अगर बात करें तो जैसे ही आप इसके power button को press करोगे तो ये on हो जाएगा और फिर आप इसको Bluetooth से अपने laptop या फिर अपने smartphone से connect कर सकते हो और इसकी अच्छी बात ये है कि आप simultaneously दो devices से इस earphone को connect कर सकते हो मैं तो अपने laptop और अपने smartphone को दोनों को ही एक साथ इसको connect कर लेती हो फिर बाद में मुझे कोई जंजट नहीं होता है जैसे कि 3.5mm audio jack में होता था कभी smartphone से connect करो तो कभी laptop से जो की काफी problematic था और इस wireless earphone की एक और अच्छी बात ये है कि अगर आपको बीच में call आ भी जाता है प्रेस करोगे तो आपके device का voice assistant भी on हो जाएगा मतला विंडोस लापटॉप का कॉटना on हो जाएगी और android devices का google assistant ओन हो जाएगा और अगर आप इसी बटन को थोड़ा सा लंबा प्रेस करोगे तो आपका device off भी हो जाएगा और अगर आप इसी power button को double प्रेस करोगे तो आप रीडाइल भी कर सकते हो जिस नंबर पे आपने last में dial किया था साथ ही में side में जो volume button दिया गया है अगर आप उसको long press करोगे तो आप volume कम या जादा कर सकते हो और अगर उसको short press करोगे मतलब अगर आप उसको 2 second तक प्रेस करोगे और अगर आप गाने सुन रहे हो तो आप previous song या फिर next song में भी जा सकते हो अब अगर इसके charging की बात की जाए तो इसमें आपको एक USB cable मिल जाएगा उसको आप smartphone के adapter में लगा के charge कर सकते हो या फिर directly smartphone के charger से भी charge कर सकते हो और जब आप इसको charge करोगे तो आपको इसमें red LED light दिखेगा बट जब ये full charge हो जाएगा तो वो red LED light off हो जाएगा और आपको कोई भी light नहीं दिखेगा और हाँ इसको zero से full charge होने में exactly 2 घंटे लगते है और आप एक full charging में total 13 hours तक music enjoy कर सकते हो अगर आप इसको 50% volume में सुन रहे हो तो बट अगर आप 100% volume कर रहे हो तो ये आराम से 9-10 घंटे का battery backup दे देता है और ये मैं continuous music सुनने या फिर continuous call पर बात करने का बात करे हो और आपने smartphone को हमेशा आपने laptop और अपने smartphone से connect करके रखती हो कभी भी disconnect नहीं करती हो और पूरे दिन भर में आराम से 4-5 घंटा YouTube और music वगेरा सुनती हो तो ये कभी कबार 2 दिन तक चल जाता और आराम से कई बार तो ये 3 दिन तक भी गया है अब अगर इस earphone की performance के बारे में बात की जाए जो कि सबसे important चीज है तो सबसे पहले बात करते है base के बारे में तो base के मामने में ये earphone काफी decent है मैं इतना best भी नहीं बोलूँगी तो इतना बुरा भी नहीं बोलूँगी बाकि अगर treble के बारे में बात की जाए तो treble मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया है बट मिटों से this earphone के काफी अच्छ है है अब अगर मैं overall conclude करूँ तो इस earphone को आप आराम से ले सकते हो अगर आप लोगों को अपनी life को easy बनाना है इसके दिये हुए feature से और अगर आप gym में या फिर jogging करते वक्त earphone use करते हो और आपको calls बहुत जादा आते हैं जिससे आपको बार बार फोन से receive करना पड़ता है तो ये earphone आपके लिए best choice रहेगा बड़ अगर आप hardcore music listener हो ये earphone आपके लिए नहीं है क्योंकि overall performance के मावले में मैं इसको average ही बोलूगी और हाँ यहाँ पर मैं specify करना चाहूँगी कि इस earphone को मैं judge कर रही हूँ इसकी price range को considered करते हुए जो है 13.99 रूपीज बाकी अगर आपको इस earphone को purchase करना है और लिंक मेंने description में दे दिया है आप वहाँ से जाके इसको check out कर सकते हो तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही I hope आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को like जरूर करिएगा और ऐसे interesting videos मैं आप लोगों के लिए लाती रहूँगी तो channel को subscribe करना मत भूलिएगा